Good morning प्यारे बच्चों। बच्चों Exam Based Questions Answers की सीरीज़ में आज हम class 12 का लेसन नंबर 5 का part second Purity Is Power करने जा रहे हैं, जिसमें दोनों तरह के क्वेश्चंस हैं, fill-ups and the one line question answers, जो कि हमारे एग्जाम्स में 7 मार्क्स के आते हैं। चलिए let's start. Our first question is, we do require dash purity for overall health. हमें क्या, किस चीज़ की ज़रूरत, कौन सी प्योरिटी की ज़रूरत होती है फॉर ओवरऑल हेल्थ के लिए, पूरे, अ, हेल्थ, पूरे स्वास्थ्य के लिए? तो आंसर है एनवायर-, एनवायरमेंटल, पर्यावरण की प्योरिटी, यानी कि हमारे आसपास की सराउंडिंग जो है, आसपास के लोग हैं, हमारा जो एटमॉस्फेयर है, एनवायरमेंटल है, एनवायरनमेंट है, वो पूरा प्योर होना चाहिए, तभी हम मेंटली और फिजिकली दोनों तरह से हेल्थी रह पाएंगे। सेकंड क्वेश्चन है purity of mind is, mind की जो प्योरिटी है वो है peace, purity of mind is peace. And third question देखो, purity of body is dash health. Purity of body क्या है? वो फिजिकल हेल्थ है। अगर हमारी बॉडी, अ, प्योर है, हम अच्छा सोच रहे हैं, हम अच्छा प्योर खा रहे हैं, प्योर बना रहे हैं, कुकिंग भी प्योर है और हमारी फीडिंग भी प्योर है, तो हमारी हेल्थ भी जो है प्योर होगी। फिजिकल हेल्थ क्या होगी, प्योरिटी ऑफ बॉडी क्या है, फिजिकल हेल्थ है। इस chapter में, अ, 2 और 3 स्टोरीज हैं जिसके बेस पे ये क्वेश्चन आंसर हैं। देखें, Drona summoned the Pandavas and Kauravas for, Dronacharya ने पांडवा और कौरवाज को बुलाया था किसके लिए? एक टेस्ट के लिए, टेस्ट लेना था उनको। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, Yudhishthira found everyone to be pious and pure. Yudhishthira जो एक टेस्ट दिया गया था कि जाओ आप शहर में ढूंढ कर लाओ, युधिष्ठिर को कहा गया था कि आप सबसे बुरा पर्सन ढूंढ कर लाइए और दुर्योधन को कहा था सबसे अच्छा पर्सन ढूंढ कर लाइए, को कोई बुरा पर्सन नहीं मिला। He got, he found everyone to be pious and pure. इसका आंसर क्या होगा? प्योर होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Duryodhana found everyone to be evil and impure. Duryodhana को हर कोई इविल मिला और इम्प्योर मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, seventh, purity has the power to transform even the dash and dash. Purity में पावर होती है ट्रांसफॉर्म करने की, चेंज करने की, किसको? Even the villains and murderers, यानी कि जो विलियंस होते हैं और जो मर्डरर होते हैं, ये बड़े खतरनाक लोग होते हैं, प्योरिटी उसको भी ट्रांसफॉर्म कर सकती है। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, dash offer the rest of the food also to the thief. किसने फूड जो है थीफ को, जो बचा हुआ खाना था वो थीफ को ऑफर कर दिया था? यस, आंसर है पवहरी बाबा। पवहरी बाबा ने जो अपना खाना थीफ को ऑफर कर दिया था। क्वेश्चन नंबर 9 देखो, was humbled by the purity of a simple housewife and an ordinary man. कौन जो थे वो हम्बल हो गए थे सिंपल हाउसवाइफ और ऑर्डिनरी मैन की प्योरिटी को देखकर? यस, प्राउड गौतम। गौतम ऋषि जो थे ना, जो तपस्या कर रहे थे, वो हम्बल फील कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर टेन देखो, dash can change the behaviour of human beings as well as animals. Nurturing, यानी कि जो पालन पोषण है, जो परवरिश है, वो ह्यूमन बींग के साथ साथ एनिमल्स का बिहेवियर भी चेंज कर सकती है। ये उस पैरट्स वाली स्टोरी में हमें बताया गया है। तो ये थे हमारे फिलअप से रिलेटेड पार्ट टू लेसन नंबर फाइव के क्वेश्चन आंसर्स। इसके आंसर्स मैंने यहाँ पे सारे लिखे हुए हैं, please you can check here and learn it. These are all answers, please learn it. One line question answer हमारे जो हैं इस chapter में से देखिए। Question number one, who summoned Pandavas and Kauravas for test? Yes, आपको मालूम ही है, गुरु द्रोणा सम्मन देम। गुरु द्रोणाचार्य जो थे उन्होंने उनको बुलाया था। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, what different task were assigned to Yudhishthir and Duryodhana? क्या अलग अलग काम दिए गए थे युधिष्ठिर और दुर्योधन को? आंसर है, Yudhishthir was asked to bring one bad person from the society and Duryodhan was asked to bring one good person from the same society. उन्हें एक ही सोसाइटी में भेजा गया था और युधिष्ठिर को कहा गया था एक अच्छा बुरा पर्सन ढूंढ के लाओ और दुर्योधन को कहा गया था कि एक अच्छा पर्सन ढूंढ कर लाओ। Who is pure according to the author? लेखक के अनुसार कौन प्योर है? तो according to the author the person who is sincere in service, faithful in doing duties and loving without selfishness is pure. यानी कि जो सेवा अपनी ईमानदारी से जो सेवा करता है, फेथफुल इन डूइंग ड्यूटीज़, अपनी कर्तव्यों का पालन करने में वो फेथफुल है, वफादार है, एंड लविंग विदाउट सेल्फिशनेस और बिना किसी स्वार्थ के सबको प्रेम करता है, वो प्योर है। Who was Pavhari Baba? Pavhari Baba कौन थे? Pavhari Baba was a saint, वो एक संत थे। तो बच्चों ये थे हमारे लेसन नंबर फाइव के पार्ट सेकंड के क्वेश्चन आंसर और मुझे लगता है कि आपको तो ये सुनते सुनते ही लर्न हो गए होंगे, है ना बच्चों? चलिए ठीक है, आप मुझे बताइएगा लर्न हुए या फिर नहीं। थैंक यू बच्चों।